हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, ऐसे ही अच्छे और तंदुरुस्त रहिएगा। सो दोस्तों, आज हम रिवाइज करेंगे चैप्टर रिटर्न। इस चैप्टर में मैंने पूरी कोशिश की है कि यहाँ पे सारी मैक्सिमम प्रोविजंस जो है ओके ये हमारे चार्ट में कवर हो जाए। तो are you ready for revision of return chapter? Yes और नो? बोलिए यस सर। तो आ जाइए यहाँ पे बेटा। अगर एक हम ओवरऑल व्यू ले तो स्टेटमेंट, ओके जनरली क्या होता है कि आपको स्टेटमेंट, नॉर्मल रिटर्न और स्पेशल रिटर्न्स, ओके इस तरह से कंप्लायंसेस करने पड़ते हैं। तो नौ स्टेटमेंट जो है, स्टेटमेंट सेक्शन 37 आउटवर्ड सप्लाई और सेक्शन 38 इनवर्ड सप्लाई, ओके दो स्टेटमेंट आपको देने पड़ते हैं। आउटवर्ड सप्लाई के स्टेटमेंट को कहा जाता है GSTR 1, जिसमें जो भी आपने सेल किया या ट्रांसफर, बार्टर, एक्सचेंज या जो भी टाइप का सप्लाई किया है वो सारी डिटेल्स आपको GSTR 1 में देनी पड़ती है। नॉर्मली आपको दो स्कीम मिलती है, एक मंथली स्कीम और एक QRMP scheme. QRMP scheme मतलब quarterly return and monthly payment. अगर आप मंथली स्कीम लेते हो तो आपको GSTR 1 में यहाँ पे आउटवर्ड सप्लाई स्टेटमेंट देना पड़ता है, जिसकी डेट होती है ओके नेक्स्ट मंथ की 11 तारीख तक, यानी 1 तारीख से लेकर 11 तारीख तक आप कभी भी आफ्टर कंप्लीशन ऑफ मंथ आप ये GSTR 1 दे सकते हो। QRMP स्कीम में भी GSTR 1 होता है, पर QRMP स्कीम में GSTR 1 क्वार्टरली होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। QRMP स्कीम में GSTR 1 क्वार्टरली होता है और वहां पे GSTR 1 जो देना पड़ता है वो GSTR 1 13 तारीख को देना पड़ता है। तो यहाँ पे आ, आपने करेक्शन कर लेना। इन QRMP स्कीम यहाँ लिख सकते हो, QRMP स्कीम GSTR 1 जो है वो GSTR 1 13 को आपको देना पड़ता है, ओके 13 तारीख को आपको देना पड़ता है आफ्टर कंप्लीशन ऑफ क्वार्टर। हाँ, अगर आपने कहीं पढ़ा होगा या हमारे डिस्कशन में कहीं आपने देखा होगा कि 11 तारीख होगी तो नहीं बेटा, GSTR 1 करेक्ट कर लेना, GSTR 1 QRMP स्कीम में 13 तारीख को देना पड़ता है। ओके, दूसरी बात होती है IFF, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। ये इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी QRMP स्कीम जिसमें हम आगे देखेंगे, और QRMP स्कीम में ओके इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी जो है वो यहाँ पे क्वार्टरली सॉरी यहाँ पे ऑप्शनल है। अगर मेरे कस्टमर को मुझे ITC ट्रांसफर करना है तो मुझे इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में डिटेल्स अपलोड करनी पड़ेगी कॉमन पोर्टल पे, सो दैट मंथली बेसिस पे मेरा कस्टमर जो है यहाँ पे क्रेडिट ले सके। क्योंकि मैं जो रिटर्न फाइल करूंगा मैं तो वो क्वार्टरली फाइल करूंगा, मैं भी GSTR 1 क्वार्टरली दूंगा, तो उसके टू बी में जो है अपडेट कहाँ से होगा, तो अपडेट होगा IFF से अपडेट किया जाएगा। नाउ इस बार सेक्शन 38 और सेक्शन 38 इस बार बहुत क्लियर कट में कि यहाँ पे रीसब्स्टिट्यूट हुआ है, मतलब इन सब मैं सिंपल वर्ड में कहूँ तो ये रीडिजाइन किया गया है। और सेक्शन 38 में सीधा कह दिया गया है कि आपका अब inward supply statement auto generated आएगा और वो GSTR 2B में आएगा। GSTR 2 सारे का खत्म कर दिए गवर्नमेंट ने। ओके, पहले एक फॉर्म था GSTR 2, वो खत्म कर दिया। अब जो भी ऑटो जनरेटेड स्टेटमेंट GSTR 2B में आएगा। और एक अमेंडमेंट जो आपने जरूर देखना सेक्शन 38(2 में गवर्नमेंट ने कुछ रिस्ट्रिक्शंस लाया है ITC पे। ओके, कुछ लोगों के केस में आपको ITC के रिस्ट्रिक्शंस लगेंगे, आपको ITC नहीं मिलेंगे। जैसा गवर्नमेंट अगर नोटिफाई करती है तो न्यू रजिस्ट्रेशन है, कोई डिफॉल्टर है, कोई चीटर है, जिसमें हमने ITC में डिटेल डिस्कशन सेक्शन 38(2 पे कर लिया था। तो ये था बेटा यहाँ पे स्टेटमेंट। अब बात आते हैं नॉर्मल रिटर्न की। ओके, रिटर्न, रेगुलर रिटर्न और एनुअल रिटर्न दो टाइप के होते हैं। Regular return covered by section 39 और annual return covered by section 44। Okay, section 39 जो रेगुलर रिटर्न कवर करता है, ओके, तो आप regular taxable person and CTP, अगर आप रेगुलर टैक्सेबल पर्सन हो इंक्लूडिंग सिटी भी होगा तो आपको जीएसटी आर थ्री बी में रिटर्न देना है और वो ट्वेंटी ऑफ फॉलोइंग मंथ आपको ये रिटर्न देना है। पर अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम में होगी तो स्टेट वाइज अलग अलग डेट है, जिसके बारे में डिटेल डिस्कशन हम थोड़ा बाद में करेंगे। क्यूआरएमपी स्कीम में ट्वेंटी सेकंड या ट्वेंटी फोर्थ स्टेट वाइज ये दो डेट को आपको जीएसटी आर थ्री बी देना पड़ता है। उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पे एनआरटीपी। एनआरटीपी को जीएसटी आर फाइव में रिटर्न देना पड़ेगा, जिसकी डेट होगी ओके मंथली बेसिस पे देना पड़ेगा और अगले महीने की तेरह तारीख, या फिर आपका एनआरटीपी का रजिस्ट्रेशन खत्म हो रहा है तो विद इन सेवन डेज आप वो पॉइंट लिख लेना, यानी थर्टीन डे ऑफ फॉलोइंग मंथ और seven days after completion certificate, after completion certificate नहीं, after completion of registration certificate whichever is earlier. तो सात दिन जिस दिन आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कंप्लीट हो गया और कि जितना टाइम आपने मांगा था दस दिन पंद्रह दिन या फिर अगले महीने की तेरह तारीख विच एवर इज अर्लियर. अगर आप कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन होगे तो आपको जीएसटीआर फोर में यहाँ पे रिटर्न देना पड़ता है, जो ईयरली बेसिस पे, ख्याल रहे कि कंपोजिशन टैक्स पेयर को रिटर्न ईयरली बेसिस पे जीएसटीआर फोर में और जिसकी डेट है thirty April of following financial year. उसके बाद में अगर हम बात करें तो annual return in addition to monthly quarterly return आपको जो है एनुअल रिटर्न देना है। रेगुलर पर्सन टैक्सेबल पर्सन को जीएसटीआर नाइन और कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन को जीएसटीआर नाइन ए में देना है, जिसके एनुअल रिटर्न की जो ड्यू डेट है वो ड्यू डेट यहाँ पे thirty first December of next financial year रहेगी। मतलब ये मंथली क्वार्टरली तो रिटर्न देना है, प्लस पूरे साल का आपको डिटेल्स भी एनुअल रिटर्न में सेक्शन फोर्टी फोर में देना पड़ेगा। उसके बाद में आते हैं अदर रिटर्न। अदर रिटर्न में दो स्पेशल रिटर्न है, first return and final return. भाई जब जीएसटी में एंटर होते हो तब का एक स्पेशल रिटर्न होता है और यहाँ पे जब आप एग्जिट होते हो तो उसको हम फाइनल रिटर्न कहते हैं। फर्स्ट रिटर्न मतलब क्या? फर्स्ट रिटर्न हमारा जीएसटी आर थ्री भी होगा, इसके लिए कोई स्पेशल फॉर्म नहीं होता है। लेकिन गवर्नमेंट ने सेक्शन फोर्टी जो लाया गया कि फर्स्ट टैक्स पीरियड का रिटर्न, इसमें कुछ बातें उन्होंने ये कही कि हाँ पहला रिटर्न आपका एक महीने से या एक क्वार्टर से ज्यादा हो सकता है। मतलब क्या? मतलब ऐसा है कि समझ लो ओके मैं डेट ले रहा हूँ ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल, ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को मैं लायबल टू रजिस्टर्ड हो गया। अब ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को अगर मैं लायबल टू रजिस्टर्ड होगा तो मैंने रजिस्ट्रेशन कितने दिन में लेना चाहिए? मैंने रजिस्ट्रेशन तीस दिन में ले लेना चाहिए। अब इमेजिन करो कि मैंने रजिस्ट्रेशन लिया ट्वेंटी सेकंड मई को, क्योंकि थर्टी डेज में कभी भी मैं रजिस्ट्रेशन ले सकता हूँ। तो ट्वेंटी सेकंड डे को अगर मैंने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया, रजिस्ट्रेशन लिया नहीं अप्लाई किया, बाद में मेरी आरसी आएगी। पर नाउ समझ लो मैं मंथली स्कीम में रिटर्न फाइल कर रहा हूं। अगर मैं मंथली स्कीम में रिटर्न फाइल कर रहा हूं तो अप्रैल ट्वेंटी फिफ्थ को मैं लायबल हो गया था, यानी अप्रैल के छह दिन का टैक्स मुझे देना पड़ेगा, उसका रिटर्न भी मुझे देना पड़ेगा। पर जब मैं अप्रैल का रिटर्न देने जाऊंगा बीस मई को, तो बीस मई को तो यहाँ पे मेरे पास ना आरसी है, ना मेरा रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, ना मेरे पास जीएसटी नंबर है। तो ऐसे केस में यहाँ पे ओके <clears throat> गवर्नमेंट सेक्शन फोर्टी में क्या कहती है? गवर्नमेंट सेक्शन फोर्टी में कहती है कि कोई बात नहीं, ओके अगर आ, आपका पहला जब रिटर्न जाएगा तो पहला रिटर्न में जब आपका आरसी आएगा, आरसी कब आएगा आपका, तो आरसी आपका मई में आएगा। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पे ट्वेंटी सेकेंड मई को अप्लाई किया, उसके बाद में आपकी आरसी आएगी। तो मई का जब रिटर्न जाएगा कब, बीस जून को, तो बीस जून में जो अप्रैल के छह दिन है वो भी उसमें कवर कर लो। मतलब क्या? मतलब आपका पहला रिटर्न में जो पीरियड होगा वो वन मंथ या एक क्वार्टर, अगर आप क्वार्टरली होगे तो एक क्वार्टर से भी ज्यादा पीरियड होगा। मतलब from the day when you liable, from the day when you liable for registration okay, वो वहां से लेके तो कि जो पहले रिटर्न की ड्यू डेट का पीरियड होगा वो पूरा आप कवर करोगे। इन सिंपल वर्ड, पहला रिटर्न जो है वो आपका एक महीने एक क्वार्टर से ज्यादा हो सकता है। दूसरी बात हम करते हैं final return. Okay, final return generally कब देना पड़ता है? फाइनल रिटर्न जो है ओके डी रजिस्ट्रेशन के वक्त देना पड़ता है। स्टूडेंट यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। ओके, यहाँ एनुअल रिटर्न अलग, एनुअल रिटर्न तो वो आपका ईयरली बेसिस पे देना पड़ता है। फाइनल रिटर्न मतलब अगर कोई रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा रहा है या अप्लाई कर दिया है तो उसको ये फाइनल रिटर्न यहाँ पे देना पड़ता है। और ये final return within three months, ध्यान से सुनिएगा, विद इन ओके ये फाइनल रिटर्न उसको विद इन थ्री मंथ्स देना है। Within three months of date of cancellation order और date of cancellation which is later. ख्याल रहे, डेट ऑफ कैंसलेशन या date of cancellation order which is later. मतलब क्या? मतलब यहाँ पे समझ लो कि आपने रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा दिया, आपने ऑफिसर के पास चले गए, आपने कहा कि सर रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना है, आपने अप्लाई कर दिया, तो ऑफिसर ने आप, आपको ऑर्डर तो दे दी कैंसिलेशन की, लेकिन ऑफिसर ने कहा अभी नहीं, ओके अगले जैसे आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल अगले महीने के एक तारीख से किया होगा तो ऑर्डर आज दे दी, पर हमारा डेट ऑफ कैंसिलेशन अगले महीने की एक तारीख है, तो फिर विच इज लेटर क्या हुआ? विच इज लेटर हुआ अगले महीने की एक तारीख। वहां से तीन महीने के अंदर आपको एक फाइनल रिटर्न देना पड़ता है कि आपने रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया, आपकी स्टॉक की पोजीशन, उसके बाद में रिवर्सल ऑफ आईटीसी, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देनी पड़ती है। तो ये था हमारा स्टेटमेंट, नॉर्मल रिटर्न और दो केसेस में स्पेशल रिटर्न। ओके, चलिए आते नीचे मैंने एक टेबल बनाया हुआ है। ओके, और ये टेबल, इसी रिटर्न को थोड़ा हम और अच्छे से पढ़ते हैं। Now outward supply statement. Okay, और आउटवर्ड सप्लाई स्टेटमेंट यहाँ पे गलती से इनवर्ड सप्लाई स्टेटमेंट है, ये काट दो। ओके, तो आउटवर्ड सप्लाई स्टेटमेंट, तो आउटवर्ड सप्लाई स्टेटमेंट जो है ये सारे रजिस्टर्ड पर्सन को देना है, including inclusive of CTP, casual taxable person भी ये देगा। ओके, ये जीएसटीआर वन में देगा, ये मंथली बेसिस पे दिया जाएगा और डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाई सारा आपको इसमें देना पड़ेगा। हाँ, अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम में होगे तो हम नेक्स्ट पेज पे मैंने स्पेशली क्यूआरएमपी स्कीम लिया है, तो जीएसटीआर वन देना पड़ेगा, मंथली बेसिस पे आपको देना पड़ेगा। हाँ, ये आपकी इसमें कट किया होगा बेटा इनवर्ड सप्लाई और सेक्शन थर्टी एट, तो अच्छी बात है, नहीं तो कट कर लो, क्योंकि inward supply auto generated statement है और वो जीएसटीआर टू बी में। ओके, चलिए वापस आते हैं। ओके, ये मंथली बेसिस पे और ये ग्यारह तारीख इलेवेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ तक आपको देना है। डन। उसके बाद में नेक्स्ट आपको ये बता दूं कि यहाँ पे आ, कौन से लोगों को जीएसटीआर वन नहीं देना पड़ता है। Composition tax payer, NRTP, ISD, person deducting TDS TCS और ईसीओ इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, इन लोगों को यहाँ पे जो है ओके जीएसटीआर वन देने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाई, अगर आपका आपको इंटरस्टेट और इंट्रास्टेट सप्लाई होगा टू रजिस्टर्ड पर्सन यानी बी टू बी ट्रांजेक्शन होगा तो आपको uh, के हर इनवॉइस की डिटेल्स अपलोड करनी पड़ती है जीएसटीआर वन में। और अगर आपका इंटरस्टेट सप्लाई होगा, इंटरस्टेट सप्लाई होगा और invoice value more than two lakh fifty thousand to unregistered होगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंटरस्टेट सप्लाई होगा और आपकी इनवॉइस वैल्यू मोर देन 2,50,000 होगी, तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो आपको इनवॉइस वाइज डिटेल देनी पड़ेगी। समझ लो मैंने गुजरात में सेल किया और एक ही इनवॉइस की वैल्यू 3 लाख रुपए जा रही है अनरजिस्टर्ड को, कोई शादी के लिए आया, ओके महाराष्ट्र में आया, उसने शादी की खरीदी की और 4 लाख की खरीदी होगी, अब वो अदर स्टेट का बंदा है और वो अनरजिस्टर्ड बंदा है क्योंकि शादी कर रहा है, कोई इसमें जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है और वो अनरजिस्टर्ड बंदा है, तो वो सिचुएशन में अगर उसका बिल 4 लाख का बनता है तो मैं तो उसको सेल कर दूंगा, लेकिन इंटरस्टेट सप्लाई है तो इंटरस्टेट सप्लाई के केस में ओके मैं यहाँ पे इसकी इनवॉइस वाइज डिटेल दूंगा। कंसोलिडेट डिटेल अगर आपका ट्रांजैक्शन बी टू बी होगा, बी टू सी होगा, तो अगर ट्रांजैक्शन बी टू सी होते हैं तो उसका हर इनवॉइस अपलोड करने की जरूरत नहीं है, उसको आप कंसोलिडेट कर सकते हो रेट वाइज और रेट वाइज कंसोलिडेट करके एक साथ पूरा डेटा अपलोड कर सकते हो। लेकिन अगेन वही पॉइंट मैं लेता हूं कि इंटरस्टेट सप्लाई होगा ओके और वैल्यू 2,50,000 या उससे ज्यादा होगी, सॉरी 2,50,000 से ज्यादा होगी तो आपको इनवॉइस वाइज डिटेल देनी पड़ती है बी टू सी के केस में, लेकिन 2,50,000 या उससे कम होगी तो आप इस इंफॉर्मेशन को कंसोलिडेट कर सकते हो। नाउ सेक्शन 39 में रिटर्न, रिटर्न जब आप दोगे तो फॉर्म होगा G S T R three B, okay monthly basis पे आपको देना पड़ेगा, जिसकी तारीख होगी 20 तारीख, twenty of next month. QRMP scheme मैंने नेक्स्ट पेज पे दिया है कि दो डेट होती है, 22 तारीख या 24 तारीख, और कौन से लोगों को रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। तो okay O I D A R service provider, composition tax payer, N R T P, I S D और पर्सन डिडक्टिंग टी डी एस और टी सी एस, ओके इन लोगों को जो है यहाँ पे ओके रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। ओके O I D R services मतलब online information database access retrieval services, okay तो यहाँ पे इन लोगों को रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में return by composition tax payer, ध्यान से सुनिएगा, return by composition tax payer, okay वो ईयरली रिटर्न देगा। एक चीज समझ लो, ओके रिटर्न ईयरली जाएगा, स्टेटमेंट सीएमपी 08 में जो स्टेटमेंट है वो क्वार्टरली जाएगा, पेमेंट भी क्वार्टरली होगा, और ये क्वार्टर होने के बाद 18 तारीख को आपको स्टेटमेंट और पेमेंट करना है, लेकिन रिटर्न जो है वो ईयरली जाएगा जीएसटीआर 4 में, जिसकी ड्यू डेट होगी thirtieth April of, uh, following end of the financial year, यानी फाइनेंशियल ईयर होने के बाद जो ओके, अ, 31 तारीख के बाद जो थर्टीथ अप्रैल आई तब तक आपको रिटर्न दे देना है। दूसरी बात, नेक्स्ट आते हैं हम एनुअल रिटर्न में। एनुअल रिटर्न में यहाँ पे ओके जो जीएसटीआर 9 में आपको देना है, ओके जिसकी ड्यू डेट होगी thirty first December of next financial year, okay और कौन से लोगों के एनुअल रिटर्न नहीं देना है, यहाँ लिख देना not applicable to, not applicable to, किसको अप्लीकेबल नहीं है एनुअल रिटर्न, तो O I D R service provider, composition, composition tax payer, very important, composition tax payer को एनुअल रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। NRTP, ISD, person deducting TDS and TCS, CTP casual person और those referred in, uh, to the in the provision of section 35(5), मतलब ओके एनुअल रिटर्न जहां तक है 35(5 में यहाँ पे ओके गवर्नमेंट वगैरह जो आपको लिखना होगा, तो गवर्नमेंट जिसके ऑडिट जो है सी एन ए जी करता है उनको एनुअल रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। ओके नौ आप जहां तक देखा जाए self certified reconciliation statement attach करना पड़ेगा और आपकी जो भी ऑडिटेड एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगा वो आपको एनुअल रिटर्न के साथ अटैच करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये था रिगार्डिंग टू एनुअल रिटर्न। उसके बाद में हम बात करेंगे फाइनल रिटर्न। फाइनल रिटर्न मैंने पहले बताया कि अगर आप डी रजिस्ट्रेशन करते हो या अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करते हो तो आपको जीएसटीआर 10 में फाइनल रिटर्न देना है और 3 months from the date of order of cancellation या date of actual cancellation which is later आपको यहाँ पे देना है। फर्स्ट रिटर्न के बारे में भी हमने बात की। फर्स्ट रिटर्न मतलब आपका जब भी फर्स्ट रिटर्न जाएगा तो उसमें आपका टैक्स पीरियड एक महीना या एक क्वार्टर से ज्यादा हो सकता है जब आप जीएसटीआर 3B में पहला रिटर्न फाइल करोगे। ओके, सेक्शन 59(6 इंपॉर्टेंट एग्जाम के हिसाब से अच्छे से पढ़ के जाना। और ये क्या है कि रिस्ट्रिक्शन ऑन जीएसटीआर 1 और आईएफ। इस बार अमेंडमेंट में ओके दो तीन अमेंडमेंट जो बहुत अच्छी हुई जिसके ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चंस या एग्जाम में 2 या 3 मार्क के क्वेश्चंस आपको पूछ सकते हैं। और वो कौन सी अमेंडमेंट हुई है कि देखो, अगर दो लाइन में समझ लेना आपने, हाँ, अगर पुराना जीएसटीआर 1 आपने नहीं दिया, पुराना मतलब लास्ट टैक्स पीरियड का या क्वार्टर का जीएसटीआर 1 अगर आपने नहीं दिया तो आप सब्सिक्वेंट टैक्स पीरियड का जीएसटीआर 1 और 3B या आईएफएफ फाइल नहीं कर सकते। ओके, सिंपल वर्ड में समझ लो कि पुराना जीएसटीआर 1 नहीं दिया तो आप सब्सिक्वेंट पीरियड का जीएसटीआर 1, आईएफएफ या फिर जीएसटीआर 3B फाइल नहीं कर सकते। या आपने लास्ट टैक्स पीरियड का जीएसटीआर 3B नहीं दिया तो नेक्स्ट टैक्स पीरियड का आप जो है जीएसटीआर 1 3B फाइल नहीं कर सकते। In simple word, last tax period के आपकी जीएसटीआर 1 और जीएसटीआर 3B दोनों डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो गए तो नेक्स्ट टैक्स पीरियड के आप जीएसटीआर 1 और 3B फाइल कर सकते हो। दैट्स ऑल, एक लाइन में मैंने खत्म कर दिया। उसके बाद में बेटा लेट फी, लेट फी का ये कॉन्सेप्ट समझ लो। सेक्शन में जो है लेट फी दी गई है, अगर आपने रिटर्न ओके जीएसटीआर 1 है, 3B है या जीएसटीआर 10 है और ये रिटर्न आपने ड्यू डेट में नहीं दिया तो आपको जो लेट फी है वो है 200 रुपीज और 10,000। आपने ऐसे याद रखना है, 200 मतलब 100, अ, सीजीएसटी का और 100, अ, अ, एसजीएसटी का, ऐसे 200 मैक्स 10,000। ओके, तो इतना लेट फी आपको लगेगा। तो 200 रुपीज पर डे और मैक्सिमम 10,000। और अगर आपने एनुअल रिटर्न ड्यू डेट को नहीं दिया 31 तारीख को तो 100 रुपीज पर डे मतलब 100 प्लस 100 200 और यहाँ पे 0.25% मतलब 0.25 प्लस 0.25 मतलब मैक्सिमम 5% जो है ओके जीरो सॉरी 0.5% ऑफ टर्न और इन स्टेट आपको लेट फी लगेगी। लेकिन क्या हुआ, ये सेक्शन की लेट फी है, गवर्नमेंट ने इसमें एक नोटिफिकेशन इशू किया है और आपको स्लैब वाइज लेट फी लगेगी। तो ये आपको स्लैब वाइज लेट फी थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना है। ओके, मतलब आपको डायरेक्टली ये लेट फी नहीं लगाना है, ये तो सेक्शन में दिया गया है, but okay late fee subject to this notification और ये स्लैब वाइज लेट फी आपको लगाना है। जैसे अगर आप नॉर्मल टैक्स पेयर हो, कम ऑन, आप अगर नॉर्मल टैक्स पेयर हो और आपने जीएसटीआर 1, ओके, जीएसटीआर 1 या 3B, ओके, आपका नील होगा, नील होगा मतलब कोई टैक्स पेएबल नहीं होगा और आपने ड्यू डेट को नहीं दिया तो आपको लेट फी जो रहेगी 100 रुपीज प्लस 100 मतलब 200 rupees per day, okay, of CGST और एसजीएसटी, ओके, बट मैक्सिमम आपका 500 होगा, 500 मतलब 250 ईच, ओके, मैक्सिमम 500 ही होगा। इन शॉर्ट आपका जो मैक्सिमम 10,000 है वो नहीं जाएगा। ओके, गवर्नमेंट ने ये कहा कि अगर आपका GSTR 1 या GSTR 3 भी दोनों नील होगा तो हम मैक्स टू मैक्स आपको लेट फी पाँच सौ रुपये लगाएंगे, मतलब दो सौ पचास रुपये CGST का और दो सौ पचास रुपये SGST का। अगर आपका okay registered person other than those covered in one, okay, अब मतलब क्या नील GSTR 1 नहीं है या नील GSTR 3 भी नहीं है, तो गवर्नमेंट ने उसमें स्लैब किया हुआ है और गवर्नमेंट ने कहा कि अगर आपका aggregate turnover preceding financial year का डेढ़ करोड़ के नीचे होगा तो आपको two hundred rupees per day but maximum two thousand, two thousand मतलब वन थाउजेंड प्लस वन थाउजेंड, ऐसे मैक्सिमम टू थाउजेंड लेट फी लगेगी। दूसरा, अगर आपका टर्नओवर डेढ़ करोड़ से पांच करोड़ के बीच में होगा तो मैक्सिमम लेट फी आपको जो है फाइव थाउजेंड तक जाएगी, यानी two thousand five hundred plus two thousand five hundred ही मैक्सिमम है, यानी two hundred rupees per day और मैक्सिमम फाइव थाउजेंड। लेकिन अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर पांच करोड़ के ऊपर है, अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर पांच करोड़ के ऊपर है तो late fee as specified in section seven forty seven, मतलब ये लेट फी लग जाएगी। ये लेट फी लगेगी मतलब आपका two hundred rupees per day of default और अप टू मैक्सिमम टेन थाउजेंड तक जाएगा। तो ये आपको लर्न करना पड़ेगा। Slab wise composition tax payer होगा, अगर नील GSTR 4 है तो मैक्सिमम 500, और अगर आपका यहाँ पे अदर देन नील होगा तो 200 rupees per day but maximum 2000 इतना ही लेट फी लगेगा। उसके बाद में एक थ्योरी है, ओके, और वो है GSTP, goods and service tax practitioner. ध्यान सुनिएगा, goods and service tax practitioner. मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये जो थ्योरी है, ओके, ये आपने ओके नोट्स रेगुलर नोट्स से नहीं पढ़ा, इतना भी पढ़ लिया तो भी चलेगा। ओके, चलिए आपको ये बता दूं कि यहाँ पे goods and service tax practitioners मतलब क्या, मतलब यहाँ पे ओके गवर्नमेंट जो है जीएसटी का कंप्लायंस करने के लिए, क्योंकि लेमैन को तो जीएसटी का नॉलेज नहीं होता है, तो उनको हेल्प करने के लिए गवर्नमेंट यहाँ पे एक स्पेशल अप्रूवल दे रही है और वो है जीएसटीपी का। मतलब कि आप as a goods and service tax practitioner okay बन सकते हो। ओके, तो गवर्नमेंट ये ऑथराइज करेगी as a GSTP to furnish the information on the behalf of on is on the behalf of tax payer to the government. Okay, इस ये अगर आप जीएसटीपी होते हो तो आपको सेपरेट यूजर आईडी और पासवर्ड मिलता है। जैसे रेलवे के एजेंट्स होते हैं उनको सेपरेट यूजर आईडी पासवर्ड मिलता है, वैसे जीएसटी में जो भी जीएसटीपी रहेगा वो जीएसटीपी जो गवर्नमेंट अप्रूव करेगा उसको स्पेशल यूजर आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। अब समझ लो मैं जीएसटीपी हूँ, ओके, और आप मेरे से सर्विसेज लेना चाहते हो जीएसटी की, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो यूजर आईडी पासवर्ड मिला है, ध्यान सुनिएगा, आपको जो यूजर आईडी पासवर्ड मिला है, ओके, आप अपने लॉगिन में जाए और मुझे एज अ जीएसटीपी सिलेक्ट कर ले। मैं अपना आपको ओके यहाँ पे जीएसटीपी यहाँ G S G as a GSTP okay आप मुझे सिलेक्ट कर सकते हो, तो मेरा जीएसटीपी कोड आपको दूंगा, वो आप कोड सिलेक्ट कर लो, वो कोड सिलेक्ट करके आपका अकाउंट मेरे साथ लिंक हो जाएगा। अब मुझे आपके बिहाफ पे सारे कंप्लायंसेस करते आएंगे जो नीचे मैंने दिए गए हैं। तो ये सारे कंप्लायंस करने के लिए मुझे अब आपका यूजर आईडी और लॉगिन आपका इंडिविजुअल लेने की जरूरत नहीं है। जो मेरा स्पेशल यूजर आईडी और ओके पासवर्ड आया जीएसटीपी का, मैं अपने ही okay as a GSTP user ID और पासवर्ड से मैं आपके सारे कंप्लायंसेस कर सकता हूँ। ओके, तो ये था regarding to GSTP concept. Eligibility criteria, कौन कौन जीएसटीपी बन सकता है? पहले बेसिक क्राइटेरिया तो ये है कि वो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, पर्सन ऑफ साउंड माइंड होना चाहिए, not adjudicated as a insolvent and not convicted by court. Okay, plus other condition क्या, अगर आपको जीएसटीपी ओके तो retired officer of government not below the rank of gazetted officer B, उसके बाद में okay enrol as a sales tax practitioner और tax return prepare under the existing law. Existing law मतलब ओल्ड लॉ, ओके जो पुराने लॉ थे सेल्स टैक्स वगैरह, तो उस लॉ में पांच साल तक उसने as a sales tax practitioner काम करना चाहिए, या फिर उसके बाद कोई ओके बीकॉम एमकॉम इस तरह का ग्रेजुएशन होना चाहिए, या फॉरेन यूनिवर्सिटी से किया होगा तो रिकॉग्नाइज बाय इंडियन गवर्नमेंट या इंडियन यूनिवर्सिटी होना चाहिए। ओके, या जीएसटीपी स्पेशल एग्जाम होती है वो उसने देना चाहिए, या okay yes pass our examination यानी C A C M A C S. Okay, मतलब अगर वो C A C M A C S है तो वो डिफॉल्ट एलिजिबल हो जाता है फॉर जीएसटीपी, उसको कोई स्पेशल एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। ओके, तो जीएसटीपी क्या क्या कर सकता है? तो जीएसटीपी ओके सारी सारे आपके जीएसटी के कंप्लायंस कर सकता है, मतलब आउटवर्ड सप्लाई का statement, monthly, quarterly, annual, final return दे सकता है, आपके बिहाफ पे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में पैसा डाल सकता है, नो डाउट बाद में आपसे ले लेगा, पर आपके बिहाफ पे ये चीज कर सकता है, रिफंड क्लेम फाइल कर सकता है, ओके रजिस्ट्रेशन में अमेंडमेंट कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर सकता है, ओके उसके बाद में ई वे बिल जनरेट कर सकता है, आईटीसी जीरो फोर में स्टॉक का आईटीसी डिटेल्स दे सकता है यहाँ पे। तो ये सारा ओके यहाँ पे ओके जीएसटीपी आपके बिहाफ पे वर्क करेगा। लेकिन ख्याल रहे, file an intimation to pay tax under composition scheme and withdraw for the said scheme, provided that where an application relating to a claim of refund या एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट और कैंसलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन या intimation to pay tax under composition scheme, तो वो सिचुएशन में okay has been submitted on approval of taxpayer, ऐसा लिख दो यहाँ पे, on approval of taxpayer। मतलब क्या कि अगर रिफंड एप्लीकेशन है या रजिस्ट्रेशन में अमेंडमेंट या कैंसलेशन करना है या उसको यहाँ पे कंपोजिशन स्कीम के लिए इंटीमेट करना है और वो क्लाइंट के भी आप पे कर रहा होगा तो उसे स्पेशल अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो ये था बेटा यहाँ पे ओके रिटर्न से रिलेटेड एक समरी हमने रिवीजन यहाँ पे किया। बस मैं आपको इतना कहना चाहूंगा कि अब मैं जो क्यूआरएमपी स्कीम जो मैंने यहाँ पे नीचे डिटेल डिस्कशन लिया है रिगार्डिंग टू क्यूआरएमपी स्कीम, तो ये जो क्यूआरएमपी स्कीम का डिटेल डिस्कशन है अब नेक्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे। आपको एक बात बता दूं, क्यूआरएमपी स्कीम का एक स्पेशल वीडियो मैंने रिकॉर्ड करके रखा हुआ है और उसमें बहुत अच्छे से समझा हुआ है, तो आप क्यूआरएमपी स्कीम का अब इसके आगे वो स्पेशल वीडियो मैं अटैच करूंगा और वो स्पेशल वीडियो देख लो। दैट्स ऑल, आपका रिटर्न का मेन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मेरे चार्ट के साथ रिवाइज हो जाता है। So are you ready, yes और नो? तो चलिए देखते हैं क्यूआरएमपी स्कीम।
सॉरी बेटा कुछ प्रॉब्लम हो गया था। तो अब इस स्कीम को, न्यू क्यूआरएमपी स्कीम को समझना है तो आपको ये दो चीजें अलग-अलग समझ लेनी पड़ेगी। पहला तो आप आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स किस तरह से दोगे इस स्कीम के तहत और पेमेंट किस तरह से करोगे और उसकी इंटरेस्ट लायबिलिटी। तो चलिए पहला लेता हूं आउटवर्ड सप्लाई का, यहाँ पे डिटेल्स आप कैसे दोगे। रिटर्न तो आपको क्वार्टरली देना है, वो फिक्स है। स्पेशली हम बात करेंगे आउटवर्ड सप्लाई स्कीम। एक एग्जांपल लेते हैं कि आप क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट नहीं कर रहे हो या फिर आपको एक क्यूआरएमपी स्कीम नहीं मिल सकती है क्योंकि उसकी टर्नओवर लिमिट से ज्यादा आपका टर्नओवर है। तो ऐसे केस में नॉर्मली क्या होता है कि आप मंथली बेसिस पे अपना आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स देते हो और वो जीएसटीआर 1 में देते हो। नेक्स्ट मंथ के एलिमेंट के डेट तक आप अपना जीएसटीआर 1 का पूरा डिटेल्स देते हो। ले, और ये जीएसटीआर 1 की डिटेल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्पेशली बी टू बी के केस में आपके जीएसटीआर 1 की डिटेल्स पे ही वो, अ, सिस्टम में डेटा रिपोर्ट होता है और आगे जीएसटीआर 2A में रेसिपिएंट के अपडेट होता है और उसको क्रेडिट मिलता है। लेकिन अब यहाँ पे क्वार्टरली स्कीम में ये आउटवर्ड सप्लाई का जो आपको डेटा देना है कुछ अलग तरह से देना है। गवर्नमेंट ने यहाँ पे कुछ फैसिलिटी लाई है। सबसे पहले तो ये नई स्कीम कौन ऑप्ट कर सकता है, उसकी बेसिक दो कंडीशन है। एक, ये उनको लागू होगी जो जीएसटीआर 3B यानी रिटर्न जीएसटीआर 3B में मंथली बेसिस पे या क्वार्टरली बेसिस पे देते हैं, ये उनको ही लागू होगी। मतलब OIDAR, TDS TCS का रजिस्ट्रेशन, एनआरटीपी, ऐसे कुछ लोग हैं जिनको जीएसटीआर 3B देने की जरूरत नहीं है, तो उनको ये स्कीम लागू नहीं होगी। दूसरा एंड वेरी इंपॉर्टेंट, आपका एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर, ध्यान सुनिएगा यहां वर्ड थोड़ा अलग है, aggregate annual turnover up to 5 crore in preceding financial होना चाहिए, तो आप ये स्कीम के लिए ऑप्ट कर सकते हो। अब आपका एक सवाल आ सकता है, सर एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर और एग्रीगेट, अ, टर्नओवर में क्या कोई डिफरेंस है? तो यहां थोड़ा सा डिफरेंस है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आप ये दोनों, अ, कंडीशंस फुलफिल कर सकते हो तो आप क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट करोगे। नाउ अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट करते हो तो आप स्पेशली आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट कैसे दोगे? तो आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट आप जीएसटीआर 1 में यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे दोगे। पहला, पहला पॉइंट तो समझ लो, जीएसटीआर 1 आप क्वार्टरली बेसिस पे ही दोगे, रिटर्न में तो नो डाउट ऑब्वियस है कि आप वो भी क्वार्टरली बेसिस पे दोगे। लेकिन अब जो पुराना प्रॉब्लम था कि क्रेडिट कैसे पास ऑन किया जाएगा, यानी सप्लायर को अगर डेटा अपडेट करना है और अपने रिसिपिएंट को सेम मंथ में क्रेडिट पास ऑन करना है तो कैसे पास ऑन करेगा, उसके लिए उन्होंने एक नया यहाँ पे, अ, यूटिलिटी लाया और वो है इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी, जिसे मैं आईएफएफ कहूंगा। मतलब क्या? मतलब ये जो सप्लायर है मंथली बेसिस पे ये यूटिलिटी कॉमन पोर्टल से डाउनलोड करके उसमें डेटा अपलोड कर सकता है। नाउ आईएफएफ में डेटा अपलोड करना क्या मैंडेटरी है? नाउ इस ये सवाल को मैं दूसरे ढंग से पूछता हूं कि सर क्या ये मंथली बेसिस पे आईएफएफ देना कंपलसरी है? नहीं। अगर आप यहाँ पे डेटा क्वार्टरली बेसिस पे डायरेक्ट जीएसटीआर 1 में देना चाहो इस स्कीम के तहत तो आप दे सकते हो, गवर्नमेंट को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको अपने रिसिपिएंट को खुश करना है, सेम मंथ में क्रेडिट पास ऑन करना है, तो आप आईएफएफ की यूटिलिटी यूज कर सकते हो और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में अपना डेटा अपलोड कर सकते हो। नाउ दूसरा क्वेश्चन, यहाँ पे इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी जो आप मंथली बेसिस पे डेटा अपलोड करोगे, ये data only B to B transaction का होगा, मतलब बी टू सी नहीं, only B to B invoices का होगा, only B to B invoices इसमें अपलोड किए जाएंगे। Let's take example month 1 April. तो अप्रैल का आप अगले महीने के 13 तारीख तक यानी 13 मई तक आप जो है इसका आईएफएफ में डेटा अपलोड कर, कर पाओगे। नाउ अब मेरे इस मंथ के ट्रांजैक्शन, एक तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस मंथ के ट्रांजैक्शन जो है मेरे बी टू बी के यहाँ पे 15 इनवॉइसेस है, तो क्या कंपल्सरीली मुझे बी टू बी के सारे 15 इनवॉइसेस अपलोड करने पड़ेंगे आईएफएफ में? नहीं, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। अगर आपको अपने 5 ही रिसिपिएंट को 5 ऐसे इनवॉइसेस है जिसका ही क्रेडिट पास ऑन करना है अभी, तो आप ओनली 5 इनवॉइसेस ही अपलोड कर दो, बात खत्म, उनको क्रेडिट पास ऑन हो जाएंगे। बाकी बी टू बी इनवॉइसेस की डिटेल्स आपको क्वार्टरली GSTR 1 में दिया तो भी चलेगा। Now next most important restriction government ने इसके ऊपर क्या लाया हुआ है, वो रिस्ट्रिक्शन ये लाया हुआ है कि आप आईएफएफ में only up to value 50 lakhs, ध्यान सुनिएगा, only up to value 50 lakhs तक के ही इनवॉइस अपलोड कर सकते हो। नाउ लेट्स टेक एग्जांपल, आपके 15 इनवॉइसेस है और 15 इनवॉइसेस की टोटल वैल्यू यहाँ पे 70 लैक्स है, तो आप पूरे के पूरे अपलोड करना चाहते हो पर नहीं कर सकते। वो 70 लैक्स में से 50 लाख तक के इनवॉइसेस आपको सिलेक्ट करने पड़ेंगे। जो कस्टमर बहुत, अ, यहाँ पे इमीडिएट बेसिस पे क्रेडिट मांग रहे हैं या जिसको आपको पास ऑन करना है, ऐसे 50 लैक्स तक के वैल्यू के ही इनवॉइस आप सिलेक्ट कर सकते हैं और आईएफएफ में आप सबमिट कर पाओगे। बाकी बचे हुए इनवॉइसेस आप नहीं सबमिट कर पाओगे, मतलब वो बचे हुए इनवॉइसेस के रिसिपिएंट नाराज हो सकते हैं अगर उनको सेम मंथ में क्रेडिट नहीं मिला तो। पर क्या करें, गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है, ये समझ लो अनड्यू हार्डशिप है, इसका कोई यहाँ पे दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो 50 लैक्स तक की वैल्यू के ही इनवॉइसेस आप अपलोड कर सकते हो। दूसरा उन्होंने ये कहा है सीडीएन, सीडीएन मतलब क्रेडिट नोट डेबिट नोट भी आप इसमें अपडेट कर सकते हो आईएफएफ में। नाउ सेम आपको प्रोसेस मंथ 2 की फॉलो करना पड़ेगा। और ये आईएफएफ आप कब सबमिट करोगे, तो अगले महीने के 13 तक आप ये अपलोड कर सकते हो, यानी फर्स्ट टू 13 तक ऑफ सब्सिक्वेंट मंथ आप कॉमन पोर्टल पे, ध्यान सुनिएगा, आप कॉमन पोर्टल पे अपलोड कर सकते हो। और होगा क्या बेटा, जैसे ही आपने आईएफएफ अपलोड कर दिया, उसमें इनवॉइसेस बी टू बी के जो क्रेडिट पास ऑन करना था कर दिया, तो आगे रिसिपिएंट के एक नया यहाँ पे फॉर्म GSTR 2B, जैसे GSTR 2A बनता था लेजर, वैसे यहाँ पे GSTR 2B auto update form बनेगा, उसके कॉमन पोर्टल पे ही रहेगा। और वो 2B में 13 तारीख को आईएफएफ आ गया, 14 को जो है यहाँ अपडेट हो जाएगा क्रेडिट, और ये 2B के बेस पे रिसिपिएंट अपना क्रेडिट ले सकता है। साथ साथ में ये डेटा 2A में भी अपडेट किया जाता है, ठीक है, वो ऑटो अपडेट होता है। नाउ नेक्स्ट बेटा मंथ 3, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मंथ है। ओके, मंथ 3 क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन, सर आईएफएफ तीनों मंथ के होते हैं या ओनली पहले 2 मंथ के होते हैं? आईएफएफ ये जो है पहले 2 मंथ के ही होते हैं। हाँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरा छूट गया, वो बताना चाहूंगा, और वो ये है यहाँ पे, सॉरी बेटा, वो आईएफएफ जो है पहले 2 मंथ की हो गए। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपने डिसीजन लिया कि मंथ 1, लेट्स टेक एग्जांपल अप्रैल, अप्रैल के आपको 5 ही इनवॉइसेस अपलोड करने हैं, आई रिपीट, अप्रैल के आपको 5 ही इनवॉइसेस अपलोड करने हैं।
सॉरी बेटा, अब आता है मंथ थ्री। अब पहला सवाल आपका आ सकता है कि सर मंथ थ्री का आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल क्या हम आईएफएफ में देंगे? कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको अब डायरेक्ट जीएसटीआर वन देना है। तो जैसे ही आपका क्वार्टर एंड हो जाएगा आपको जीएसटीआर वन भी थर्टीन को देना पड़ेगा, और मंथ थ्री का जो भी आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल है वो आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल आपको डायरेक्टली जीएसटीआर वन में देना है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, सर जो हम यहाँ पे क्वार्टरली जीएसटीआर वन देंगे उसमें मंथ वन और मंथ टू का जो डेटा हमने आईएफएफ में ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, क्या वो डेटा फिर से जीएसटीआर वन में देना पड़ेगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कोई यहां डेटा रिपीटेशन नहीं होगा। यानी जो ऑलरेडी इनवॉइसेस बी टू बी आपने आईएफएफ में अपलोड कर दिए वो फिर से जीएसटीआर वन में देने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो मंथ थ्री के इस ऑप्शन को हम ध्यान से समझ लेते हैं। Whether uploaded B to B invoices या credit debit note of month one और टू इन आईएफएफ। ओके, यानी आपने आईएफएफ में अपलोड कर दिया, यस, और आंसर इज नो। अब पहला हम आंसर लेते हैं यस, कि यस बी टू बी इनवॉइसेस का डेटा आपने अपलोड कर दिया आईएफएफ में, तो आपको जो है जीएसटीआर वन में ओनली मंथ थ्री का बी टू बी देना पड़ेगा, मंथ थ्री का बी टू बी देना पड़ेगा, plus plus okay B to C की डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी फॉर ऑल थ्री मंथ्स। ये लिखना तो लिख सकते हो, for all three months B to C की डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी। और यहाँ लेकिन अगर आपने मंथ वन और मंथ टू का कोई बी टू बी का डेटा आईएफएफ में नहीं दिया, लेट्स टेक एग्जांपल, आपके 15 इनवॉइसेस थे और 15 में से आपने सिर्फ पहले मंथ में 5 इनवॉइसेस अपलोड किए, सेकंड मंथ में कुछ बी टू बी इनवॉइसेस अपलोड किए, तो वो सिचुएशन में जो भी आपका बी टू बी का डेटा है वो pending data month one, month two plus month three का सारा डेटा आपको जीएसटीआर वन में अपडेट करना पड़ेगा, सो दैट आपके सारे क्रेडिट बी टू बी के पास ऑन हो जाए। प्लस बी टू सी का डेटा आईएफएफ में नहीं होता है, इसलिए तीनों मंथ का बी टू सी का डेटा आपको अपडेट करना पड़ेगा, वो इनवॉइस वाइज नहीं होता है, वो टोटल अमाउंट पे आपने अपडेट किया तो भी चलेगा। और नाउ आप जैसे ही क्वार्टर खत्म हो जाएगा तो ये जीएसटीआर वन आप थर्टीन तक दे सकते हो इस स्कीम के तहत। वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, मंथली स्कीम में जीएसटीआर वन आप इलेवन को देते हो और क्यूआरएमपी स्कीम में आप जीएसटीआर वन जो हो वो थर्टीन को दोगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स यहाँ पे दे सकते हो। नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहां याद रखना जरूरी है जब आप आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स दे रहे हो और क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट कर रहे हो। पहला, aggregate annual turnover for preceding financial year up to five crore जो कंडीशन डाली हुई है, क्योंकि इन्हीं लोगों को क्यूआरएमपी स्कीम मिलती है। ये एनुअल एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर जो है इसमें जो डेटा आपने पिछले साल रिटर्न में दिया गया उसी डेटा के बेस पे कैलकुलेट होगा। मतलब अगर पिछले साल अगर आप कोई टर्नओवर रिटर्न में देना भूल गए होगे तो वो कंसीडर नहीं होगा। इसलिए एग्रीगेट टर्नओवर और एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर में डिफरेंस है। एग्रीगेट टर्नओवर मतलब जो भी एक्चुअल बेसिस पे आपका डेटा था, ओके, फिर आपने डिक्लेयर किया हो या नहीं किया हो वो भी लिया जाएगा। लेकिन यहाँ एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर मतलब जो भी आपने ओनली डिक्लेयर किया है आपके रिटर्न में वो ही डेटा के बेस पे फाइव करोड़ का कैलकुलेशन होगा। अगर कुछ डेटा पिछले साल आप डिक्लेयर करना भूल गए तो वो नहीं लिया जाएगा, ओनली डिक्लेयर बेसिस पे लिया जाएगा। उसके बाद में बेटा यहाँ पे ठीक है, कैमरे में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, मैं कंटिन्यू करता हूँ। उसके बाद में बेटा यहाँ पे वैल्यू ऑफ सप्लाई, और जैसे मैंने पहले ही बताया था पर मंथ आप 50 लाख तक की ही वैल्यू उसमें डिक्लेयर कर सकते हो। 13 को आपको आपको आईएफएफ देना पड़ेगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, समझ लो अप्रैल का आप 13 मई को आईएफएफ दे दिया, उसमें सिर्फ 5 इनवॉइसेस आपने डिक्लेयर किए, फिर आपको ख्याल में आया कि अरे यार अप्रैल के और 2 इनवॉइसेस आपको डिक्लेयर करना था, अब नहीं कर सकते। जो आपने 13 तक डेटा दे दिया वो फाइनल हो गया उस मंथ का। अब बचे हुआ डेटा ओनली GSTR 1 यानी क्वार्टर खत्म होने के बाद ही GSTR 1 में अपडेट होगा और रिसिपिएंट को क्रेडिट मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट, ओके, ये details of IFF not required to be given again in GSTR 1, मतलब जो आपने आईएफएफ में ऑलरेडी दे दिया वो फिर से GSTR 1 में अपडेट करने की जरूरत नहीं है। Next, where QRMP option has been exercised once, they shall continue unless registered person revise the said option. मतलब क्या, आपने एक बार QRMP option ले लिया तो फिर वो कंटिन्यू रहेगा जब तक आप उससे एग्जिट नहीं लेते हो। एग्जिट लेने की प्रोसेस भी यही कि आपको इंटीमेट करना पड़ता है। Now it is further clarified that the option to avail QRMP scheme is GSTN wise. मतलब ये हुआ यहाँ पे कि आपके deemed distinct person concept same PAN के अंदर समझ लो 30 ब्रांचेस है, तो आप ब्रांच वाइज डिसाइड कर सकते हैं कि आप यहाँ पे क्यूआरएमपी स्कीम लोगे या नहीं लोगे। पर आप जब एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर निकालोगे तो all over India PAN basis पे ही निकालोगे, लेकिन आ, वो all over India PAN basis का आपका एग्रीगेट का टर्नओवर 5 करोड़ के नीचे होगा तो फिर आप ब्रांच वाइज डिसाइड कर सकते हैं कि क्यूआरएमपी स्कीम ये ब्रांच का लेना है या ये ब्रांच का लेना है या ये ब्रांच का लेना है। नाउ लास्ट पॉइंट, ऐसा हो सकता है कि अंडर सेम पैन कुछ ब्रांचेस के लिए आपका क्यूआरएमपी स्कीम है और कुछ ब्रांच के लिए आपका मंथली स्कीम है। तो ये हमने देखा आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट का डिटेल्स। नाउ नेक्स्ट बेटा यहां पे monthly payment and interest liability. QRMP scheme जो भी रजिस्टर्ड पर्सन ऑप्ट कर रहा है वो payment of tax monthly basis पे ही देगा, लेकिन अपनी सारी डिटेल्स GSTR 3 में क्वार्टरली बेसिस पे देगा। नाउ अब आप ये मंथली पेमेंट कैसे होगा पहले इसको समझ लेते हैं। जो भी सप्लाई आपने फर्स्ट मंथ में किया होगा, अप्रैल लेते हैं, तो जो भी सप्लाई किया होगा B to B supply plus B to C supply, इसका पेमेंट आपको अगले महीने के ट्वेंटी फिफ्थ को देना पड़ेगा। मतलब ये हुआ कि अब आपकी पेमेंट की ड्यू डेट क्यूआरएमपी स्कीम में आ चुकी है। जनरली हमने क्या पढ़ा था, हमने ये पढ़ा था कि जीएसटी में पेमेंट की ड्यू डेट नहीं होती है, जो रिटर्न की डेट होती है वही आपका पेमेंट का डेट होता है, क्योंकि पेमेंट के बिना रिटर्न अपलोड नहीं हो सकता है। मंथली स्कीम में आज भी वही है, मतलब अगर आप मंथली क्यूआरएमपी नहीं ले रहे हो तो आपको मंथली टैक्स देना है और रिटर्न का डेट है ट्वेंटी ऑफ नेक्स्ट मंथ, तब तक आपको पे कर देना है। लेकिन क्यूआरएमपी स्कीम में पहले दो महीने के लिए अप्रैल और मई या क्वार्टर के पहले कोई भी दो मंथ होगा उसका पेमेंट की ड्यू डेट आ जाएगी अगले महीने की 25 तारीख। नेक्स्ट, आपने अप्रैल में जितना भी सप्लाई किया होगा बी टू बी और बी टू सी, सबका टैक्स आपको असेस करना पड़ेगा। असेस करने के लिए आपको दो मेथड दी गई है, जो दो मेथड आगे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस मेथड से जो आपने एक्चुअल सप्लाई किया है उस सप्लाई का टैक्स आपको अगले महीने के 25 तारीख को करना पड़ेगा। जैसे अप्रैल का पेमेंट आपको ट्वेंटी फिफ्थ मई को करना है और या मई का पेमेंट आपको ट्वेंटी फिफ्थ जून को करना है। नाउ अगर आपने ये ट्वेंटी फिफ्थ को नीचे दिए गए मेथड से जो टैक्स आप असेस करोगे वो पेमेंट नहीं किया तो आपको इंटरेस्ट लायबिलिटी चालू हो जाएगी और वो ट्वेंटी सिक्स से चालू हो जाएगी। जैसे अप्रैल तो आपको नहीं दिया तो ट्वेंटी सिक्स से, मई तो ट्वेंटी सिक्स जून से चालू हो जाएगी, ठीक है, और वो इंटरेस्ट आपको एटीन परसेंट पर एनम से पे करना पड़ेगा। नाउ नेक्स्ट जून का, जून का पेमेंट का ड्यू डेट नहीं है। जून, जून का हमारा जनरल कंसेप्ट है, जो भी सप्लाई आप जून में करोगे उसका टैक्स आपको जो है रिटर्न की जो डेट आएगी क्वार्टरली रिटर्न की, नाउ क्वार्टरली रिटर्न की दो डेट्स दी है, एक ट्वेंटी सेकंड और एक ट्वेंटी फोर्थ। ये स्पेशली क्यूआरएमपी स्कीम में दी गई है। कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी सेकंड दिया गया है और कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी फोर्थ दिया गया है। तो जो भी रिटर्न की डेट होगी तो जून के सप्लाई का पेमेंट आपको उस डेट को करना है। चलिए ये पेमेंट से रिलेटेड हो गया। अब आपका एक सवाल होगा, सर ऊपर जो आपने आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स आईएफएफ में जो हम देते हैं और नीचे जो आपने कहा है क्यूआरएमपी स्कीम का पेमेंट, इसमें कोई कनेक्शन है? नहीं, दोनों चीजें अलग-अलग है। जो हम ये आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट आईएफएफ में डिटेल इंफॉर्मेशन अपलोड करते हैं वो सिर्फ क्रेडिट पास ऑन करने के लिए, उससे आपका पेमेंट का कनेक्शन नहीं है। मतलब कोई अगर ये ये मानना चाहता है कि सर जितना हम आईएफएफ में अपलोड करेंगे उतना ही क्या हम ट्वेंटी फिफ्थ को पे करेंगे, बिल्कुल भी नहीं, उसका कोई कनेक्शन नहीं। मतलब मेरा यह कहना है कि लेट्स टेक एग्जांपल, अप्रैल में आपके total B to B plus B to C supply जो हुए हैं, फिफ्टीन आपके बी टू बी हुए और टेन सप्लाई आपके बी टू सी हुए, तो जो भी आपने टोटल सप्लाई किया गया, नीचे जो मेथड दी है उस मेथड से आप टैक्स कंप्यूट करोगे और पूरा का पूरा टैक्स आप पे करोगे अगले महीने के पच्चीस तारीख तक, ठीक है। नाउ पर यहां पे अगर आप आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट दे रहे हो तो ये आपके मर्जी पे है, आप B two only B to B के ही इंफॉर्मेशन आईएफएफ में दोगे। सेकंड जो है आप बी टू बी के पंद्रह इनवॉइसेस है उसमें से पांच इनवॉइसेस का ही डिटेल्स दे सकोगे, सॉरी पांच इनवॉइस का ही डिटेल्स आपको देना है तो आप दो, ये आपकी मर्जी पे रखा गया है। ओके, इसका पेमेंट से कोई कनेक्शन नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि आप जो है मंथ वन और मंथ टू का कोई आईएफएफ नहीं दे रहे क्योंकि आपको किसी को क्रेडिट पास ऑन नहीं करना है, आप पूरा डेटा जीएसटीआर वन में दे रहे हो तो वो भी चलता है, लेकिन आपको पेमेंट तो मंथली बेसिस पे करना ही पड़ेगा जो भी आपने उस मंथ में सप्लाई किया है। और ये पेमेंट नीचे दिए गए दो मेथड से आपको करना पड़ेगा, दोनों में से कोई एक मेथड आप ऑफ करोगे तो पेमेंट मेथड, पेमेंट मेथड में आपको पहली मेथड दी है और पहली मेथड दी है फिक्सम मेथड और दूसरा है सेल्फ असेसमेंट मेथड। उन्होंने फिक्सम मेथड क्यों लाएगी इसका थोड़ा बैकग्राउंड समझ लो कि यहां पे अगर आपको मंथली बेसिस पे टैक्स देना है और आप मंथली बेसिस पे पूरा असेसमेंट कर रहे हो खुद कि टोटल टैक्स कितना, लेस क्रेडिट कितना, नेट लायबिलिटी कितना, तो फिर क्वार्टरली स्कीम का कोई फायदा ही नहीं होगा, क्योंकि quarterly scheme small register person के लिए इसलिए लाई गई क्योंकि आपको मंथली बेसिस पे असेसमेंट की झंझट ना हो और आप जो है क्वार्टरली बेसिस पे इंफॉर्मेशन दे और मंथली बेसिस पे टैक्स दे। लेकिन अगर हम मंथली बेसिस पे एक्चुअल पर टैक्स दे रहे हैं तो हमें असेसमेंट तो करना ही पड़ेगा, हमारा टाइम तो वेस्ट हो जाएगा। इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि छोड़ो, यहां पे हम आपको पहली मेथड देते हैं फिक्सम मेथड। ये मेथड बड़ी सिंपल है, आपको एक्चुअल बेसिस पे मंथली असेस करने की कोई जरूरत नहीं, वो क्वार्टर होने के बाद असेस करना, आपको एक फिक्स अमाउंट गवर्नमेंट को दे देना है। ये फिक्सम मेथड क्या है?
तो बेटा ये फिक्स सम मेथड समझ लो। इसमें अगर आप, आप, अ, इस क्वार्टर स्टार्ट होने के पहले लास्ट जो क्वार्टर था, यानी आपका जो लास्ट क्वार्टर था उसमें आपकी क्यूआरएमपी स्कीम होगी या आप क्वार्टरली पेमेंट स्कीम में होगे, तो आपको जो है यहाँ पे, अ, अप्रैल मंथ का, यानी जो फर्स्ट मंथ रहेगा अप्रैल मंथ का टैक्स कितना देना है, तो 35% of tax paid in cash यानी e cash ledger in a preceding quarter. मतलब क्या, प्रीसीडिंग क्वार्टर यानी 3 महीने का जो टोटल टैक्स था जो आपने कैश लेजर से दिया, अब ये, इस बात को समझ लो, जो आपने कैश लेजर से दिया मतलब ये कि क्रेडिट लेने के बाद जो नेट होगा जो कैश लेजर से दिया उसका 35% टैक्स आपको अप्रैल का देना है और वही 35% आपको मई का देना है 25 तारीख को, ठीक है। पहले 2 मंथ के ही पेमेंट की लायबिलिटी मैं बता रहा हूं, जून का तो आपको एक्चुअल बेसिस पे करना पड़ेगा और वो आपको रिटर्न की ड्यू डेट तक देना पड़ेगा। डन। तो ये 35%। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि लास्ट मंथ तक मैं क्यूआरएमपी स्कीम में नहीं था और इस क्वार्टर से मैं क्यूआरएमपी स्कीम ऑफ कर रहा हूं, तो ऐसे केस में अगर आप लास्ट क्वार्टर में मंथली स्कीम में होगे और ये क्वार्टर में आप जो है क्यूआरएमपी स्कीम में आ रहे होगे, तो जो आपने मंथली बेसिस पे यानी लास्ट क्वार्टर का जो लास्ट मंथ होगा, ओके, लास्ट क्वार्टर का जो लास्ट मंथ होगा, तो जो मंथली बेसिस पे टैक्स दिया होगा उसका 100% टैक्स आपको अप्रैल में देना है एज वेल एज आपको मई में देना है। ओके, इस स्कीम को एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे in case of in case last return file was quarterly basis for quarter ending March, तो मार्च में आपने पूरे क्वार्टर में जनवरी टू मार्च में सीजीएसटी आपने 100 दिया, एसजीएसटी 100 दिया, आईजीएसटी 500 दिया और सेस 50 दिया। तो अब आपको इस क्वार्टर का अप्रैल का पेमेंट करते वक्त इसका 35% यानी सीजीएसटी 35, एसजीएसटी 35, आईजीएसटी 35% यानी 175 और जीएसटी कंपेंसेशन सेस यहाँ पे 17.5 इतना देना पड़ेगा और सेम अमाउंट आपको फिक्स, अ, में बेसिस पे देना पड़ेगा। और ये जो अमाउंट है वो है जो आपने कैश लेजर से पे किया है क्रेडिट लेने के बाद। और अगर आप लास्ट क्वार्टर में मंथली बेसिस स्कीम में होगे तो आपने for the month of March 21 आपने पेमेंट किया है 50 50 50, 50 50 80, तो आपको अप्रैल का 100% यानी अप्रैल का भी आपको 50 50 80 और मई का भी 50 50 80 आपको इस तरह से पेमेंट करना पड़ेगा। इसमें एक सवाल आ सकता है और वो ये कि सर लास्ट क्वार्टर में या लास्ट मंथ में हमारा कैश लेजर के थ्रू नील पेमेंट था क्योंकि हमारे पास एक्सेस क्रेडिट था, तो फिर इस बार आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है अप्रैल और मई में। क्यों? क्योंकि वो 35% of, uh, tax paid in cash और 100% ऑफ टैक्स पेड इन कैश वो जीरो होगा, तो ऐसे केस में आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब आते हैं बेटा सेकंड मेथड, जो उन्होंने सेकंड पेमेंट मेथड दिया और वो दिया है सेल्फ असेसमेंट मेथड, जिसको हम एसएएम कहते हैं। सच कहूँ तो ये मेथड, अ, कोई इतनी अच्छी नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर ये मेथड में जा रहे हो तो फिर आप क्वार्टरली क्यों जाते हो, मंथली जा-, मंथली जाना ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ, देखो सेल्फ असेसमेंट मेथड में वो क्या कहते हैं, सेल्फ असेसमेंट मेथड में वो ये कहते हैं कि अप्रैल का जो आपका एक्चुअल टैक्स होगा B to B, B to C का लेस आईटीसी, और आपने खुद जो असेस किया, हमें मत बताओ, जीएसटीआर 3 भी आप हमें मत दो, आप खुद ही एक पेज का पे, पेन कागज लो, एक ब्लैंक पेपर पे लिखो कि आपका टोटल टैक्स कितना था आपके इनवॉइस के बेसिस पे, लेस आईटीसी आपको कितना लगता है, लेस आईटीसी करके जो नेट आएगा वो सेल्फ असेस करके आप ट्वेंटी फिफ्थ को पे करो, क्योंकि वो यहाँ पे फिक्सम हो या सेल्फ असेसमेंट हो, देना तो आपको मंथली बेसिस पे और ट्वेंटी फिफ्थ को ही देना है, तो आप खुद असेस करके दो। लेकिन इसका यहाँ पे प्रॉब्लम बताओ क्या कि अगर ये मेथड आपको लेनी है तो फिर मैं कहूँगा क्यूआरएमपी लो ही मत, फिर आप मंथली में जाओ ना, क्योंकि वैसे ही सेल्फ असेस कर रहे हैं, रहा क्या बाकी, रहा आपको जीएसटीआर थ्री भी रहेगा, तो फिर मंथली बेसिस पे जीएसटीआर थ्री भी दो। प्रॉब्लम क्या, हाँ इतना है कि सीए की फीस बढ़ जाएगी क्योंकि मंथली बेसिस पे आप जीएसटीआर थ्री भी दे रहे हैं, तो वो सिचुएशन में वो थ्री बी बेसिस पे सीए आपको फीस चार्ज करेगा, वो बात अलग है। लेकिन हाँ, आपको अगर कंप्लायंसेस नहीं करने हैं, फीस नहीं देनी है, तो आप खुद ही असेस करो और खुद के असेसमेंट के बेसिस पे आप मंथली बेसिस पे टैक्स दे सकते हो, जो नॉर्मली होगा हमारा। ये था सेल्फ असेसमेंट मेथड, जिसमें मैंने क्या कहा, इसमें मैंने ये कहा कि here tax payer can assess the tax liability, जिसमें वो आईटीसी भी ले सकता है। दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पे बेटा जो है थर्टी फाइव परसेंट जो है आपको पूरा का पूरा पे करना पड़ता है, यहाँ आईटीसी बिल्कुल नहीं मिलता है, या हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा पे करना पड़ता है, आईटीसी बिल्कुल भी नहीं मिलता है। लेकिन ये केस में जो आईटीसी रहेगा नेट आएगा और नेट का आपको पे करना पड़ेगा। नीचे नीचे उन्होंने क्या नील लायबिलिटी, मतलब यहां पे ऐसा है कि अगर आपका आईटीसी ज्यादा होगा उस मंथ का जो आपने सेल्फ असेस किया तो आप ठीक है नील पे करो, या आपके कैश लेजर में एक्सेस पैसा ऑलरेडी है जो आपको वो उतना कवर कर लेता है जो आपने सेल्फ असेस किया, तो आपको पे करने की जरूरत नहीं है फॉर मंथ वन और मंथ टू। चलिए, तो ये नीचे के पॉइंट समझे तो ठीक है, otherwise you can ignore it. तो ये था सेल्फ असेसमेंट मेथड। एक एग्जांपल से और इसको क्लैरिफाई करना चाहूंगा। और next interest liability on final assessment, क्योंकि जब आप यहाँ पे बाईस या चौबीस तारीख को फाइनल असेसमेंट करोगे तो फाइनल असेसमेंट के टाइम आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी क्या होगी, तो इंटरेस्ट लायबिलिटी पे हम स्पेशल डिस्कशन करना चाहूंगा। चलिए, तो यहां पे आते हैं case one, okay, fixed sum method में। फिक्सम मेथड में हमने क्या देखा था, फिक्सम मेथड में हमने ये देखा था कि भाई लास्ट क्वार्टर में अगर आपने क्वार्टरली स्कीम ली होगी तो जो भी आपका cash payment e cash ledger के थ्रू आएगा उसका थर्टी फाइव, थर्टी फाइव परसेंट हमको देना पड़ेगा। लेट्स टेक एग्जाम्पल, आपका लास्ट क्वार्टर का टोटल टैक्स लायबिलिटी फोर्टी होगा, माइनस uh, आपका आईटीसी पंद्रह था, यानी आपका cash payment through e cash ledger twenty five lakhs था। तो आप फिक्सम मेथड में क्या करोगे, अप्रैल का जब पेमेंट करोगे तो एक्चुअल बेसिस अभी नहीं करना है, आपको फिक्स दे देना है। फिक्स कितना, तो ये जो कैश लेजर का ट्वेंटी फाइव लैक्स है, ट्वेंटी फाइव लैक्स का थर्टी फाइव परसेंट यानी twenty five into thirty five percent कितना हुआ, तो यहाँ पे इंटू थर्टी फाइव परसेंट तो एट पॉइंट सेवन फाइव लैक्स, इतना एट पॉइंट सेवन फाइव लैक्स आपको ट्वेंटी फिफ्थ को दे देना है। मई का भी आपको eight point seven five lakhs fix देना है, पर जून का नहीं देना है। जून का आपको बाद में एक्चुअल बेसिस पे जब असेसमेंट होगा उतना देना है। अब उसके बाद में आप क्या करोगे, जैसे अब इस क्वार्टर का असेसमेंट करोगे, जीएसटीआर वन तो आप फाइल करोगे, जीएसटीआर वन स्पेशली जून के इनवॉइसेस का प्लस बी टू सी के ऑल थ्री मंथ्स के इनवॉइसेस का प्लस पेंडिंग इनवॉइस का जो भी है। अब जीएसटीआर वन आउटवर्ड सप्लाई का हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है। नाउ अब नेक्स्ट बेटा जीएसटीआर थ्री भी आप अपना फाइनल असेसमेंट करोगे और ट्वेंटी सेकंड ट्वेंटी फोर्थ को जीएसटीआर थ्री भी दोगे, तो आपकी तीनों मंथ की यानी पूरे क्वार्टर की अप्रैल मई और जून, इसकी आपकी लायबिलिटी सात लाख बनती है। अब ये सात लाख कैसी बनती है, थोड़ा इसके ऊपर डिस्कशन हम करना चाहेंगे। तो ये आपकी सात लाख की लायबिलिटी बनती है। अप्रैल की आपकी एक्चुअल टैक्स आपने जब असेस किया पूरे क्वार्टर का, क्योंकि ये तो आपको करना ही पड़ेगा, तो आपने असेस किया तो पंद्रह लाख था, मई का 20 लाख था और जून का 25 लाख था, ऐसे 60 लाख की लायबिलिटी आपकी बनी है। तो ये जो 60 लाख की लायबिलिटी आपकी बनी है, लेस पूरे क्वार्टर का आईटीसी आपके पास 25 लाख था, यानी आपको कैश लेजर से देना था 35 लाख। तो ये 35 लाख कैश लेजर से देना था, जिसमें से आप ऑलरेडी पे कर चुके थे 17.5। सर ये 17.5 कहां से आया? तो बेटा आपने यहाँ पे फिक्सम मेथड में 8.75, 8.75 ऐसे 17.5 जो है आपने फिक्सम मेथड में पे किया, तो आपका नेट कितना पेबल आया 17.5। तो ये नेट 17.5 आप, आपको पे कर देना है और वो ड्यू डेट को यानी 22 और 25 को आपको पे कर देना है। अगर आपने 17.5 ड्यू डेट को पे नहीं किया तो आपके ऊपर इंटरेस्ट लगाया जाएगा और वो इंटरेस्ट 18% पर एनम से लगाया जाएगा, क्योंकि ये आपका फाइनल असेस टैक्स था और ये आपने पे नहीं किया पूरे क्वार्टर का, और वो इंटरेस्ट चालू होगा। अगर आपकी ड्यू डेट 22 होगी तो 23 से और 24 अगर ड्यू डेट होगी तो 25 से इंटरेस्ट चालू होगा till the date of payment. तो ये हमने एक जनरल प्रोविजन देखी, पर अब मैं माइक्रो लेवल पे जाऊंगा। ये माइक्रो लेवल पे अगर समझा तो ठीक, नहीं तो ओके इग्नोर इट, पर मैं कहूंगा कि ये समझ लो एट फाइनल लेवल, ठीक है। आप इंटर लेवल पे होगे तो ठीक है, जितना समझा इट्स ओके। तो अब यहां पे देखिए, जहां तक देखा जाए माइक्रो लेवल पे तो आपकी टोटल तीन महीने की यानी अप्रैल मई जून 15 लैक्स, 20 लैक्स और 25 लैक्स ऐसे 60 लैक्स आउटपुट टैक्स लायबिलिटी थी। और आपका आईटीसी अगर मैं, क्योंकि मैं पूरा असेस कर रहा हूं, तो आईटीसी आपका अप्रैल का 5 लाख, 8 लाख और 12 लाख, ऐसे आपका टोटल आईटीसी जो था 25 लाख था, जिसका हमने क्रेडिट लिया। हमने टोटल पे तो देख लिया, अब थोड़ा हम अब माइक्रो लेवल पे जाते हैं। तो अब देखो क्या हुआ, अप्रैल का आपका आपने जब असेस किया तो आपकी नेट टैक्स पेएबल 10 लाख आया, मई का आपका 12 लाख आया। मैं पहले स्पेशली दो मंथ का लेना चाहूंगा क्योंकि वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको के कितना पे करना था 10 लाख एक्चुअल बेसिस पे, और मई का कितना पे करना था 12 लाख, लेकिन आपने फिक्सम मेथड में कितना पे किया 8.75, 8.75 कहां से आया भाई? तो ये हमने 8.75, 8.75 पे किया फिक्सम मेथड में। तो अब आपका डिफरेंस कितना आया, डिफरेंस 1.25 और 3.75। तो सवाल ये आ जाता है कि क्या ये 1.25 या 3.75 जो है, क्या इसका हमें कोई इंटरेस्ट देना पड़ेगा, क्योंकि हमने तो पे, कम पे किया। तो बेटा फिक्सम मेथड में, I repeat, fixum method में आपको इसका कोई भी इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं इस डिफरेंस पे, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो बोला था हमने पे किया, वो 35% या सेकंड ऑप्शन में 100% हमने जो गवर्नमेंट को बोला था हमने पे किया, हम इंटरेस्ट इसका देंगे नहीं। इन शॉर्ट आपको ये इंडिविजुअल मंथ के डिफरेंस वगैरह आते हैं तो उसका इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपने जो फाइनल असेस किया 17.5, ये 17.5 जो है यहाँ पे ये पे नहीं किया ड्यू डेट को 22 से 24 को, तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब बेटा एक ऑप्शन और लेता हूं, समझ लो आपकी जो केस टू एक छोटी सी कि केस टू आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी 30 लाख थी, यानी ये टोटल पे लेता हूं तो समझने में आसान होगा, देखो समझो तो ठीक है, पर यहाँ पे टोटल टैक्स लायबिलिटी 30 लाख थी, जिसमें से आपका आईटीसी जो है तीनों मंथ का 15 लाख था, नेट आपको 15 पेबल था। आपने फिक्सम मेथड में 17.5 पे किया है, फिक्सम मेथड में 8.75 और 8.75 यानी आपने 17.5 पे किया है, ठीक है। तो आपने एक्सेस पे कर दिया क्योंकि आपको एक्चुअल देना था 15, ओके, लेकिन आपने 17.5 पे कर दिया तो आपने एक्सेस पे कर दिया। तो सर ये एक्सेस पे किया तो इसका क्या होगा? तो ये आपको इसका रिफंड क्लेम करना पड़ेगा, ये नेक्स्ट मंथ में कैरी नहीं होता है दोस्तों। चलिए ये मैंने जस्ट आपका दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है इसलिए ये ऑप्शन ले लिया। ये तो था बेटा यहाँ पे फिक्सम मेथड।
अगर आप यहाँ पे, अ, S M method, self assessment method follow करते हैं तो सबसे पहले तो सेल्फ असेसमेंट मेथड में क्या होगा कि आपको लास्ट क्वार्टर या लास्ट मंथ को लेना ही नहीं पड़ेगा, आपको एक्चुअल बेसिस पे असेसमेंट करना पड़ेगा। जैसे अप्रैल का जो भी आपका B to B plus B to C supply है तो आपका जो एक्चुअल टैक्स आता है आपको थ्री बी वगैरह भी नहीं देना है, आपको एक जस्ट ब्लैंक पेपर लेना है, अपना एक्चुअल टैक्स इनवॉइस के बेसिस पे निकालना है। आपको लगता है कि इतना आपको आईटीसी मिलना चाहिए तो आपने सेल्फ असेसमेंट मेथड पे ट्वेंटी माइनस फाइव यानी नेट जीएसटी पेबल फिफ्टीन लैक्स आया, वो ट्वेंटी फिफ्थ को पे कर दिया। वैसे ही आपने सेकंड मंथ का मई का जो भी आपका एक्चुअल टैक्स आपने सेल्फ असेस किया, लेस आईटीसी दस लाख रुपए, नेट जीएसटी आपने बीस लाख रुपए पे कर दिया ट्वेंटी फिफ्थ जून को। और जून का तो अभी नहीं करना है, जून का तो आप जब फाइनल असेसमेंट करोगे उसमें ही आ जाएगा। तो चलिए आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी 70 लैक्स आई। अब ये 70 लैक्स कैसे आई, तो आपका अप्रैल का 20 लाख जो हमने ऑलरेडी देखा, मई का 30 लाख जो हमने ऑलरेडी देखा। देखो अप्रैल का 20 लाख आपने असेस किया था, 30 लाख असेस किया था, तो यहाँ पे 30 लाख और ओके जून का 20 लाख जो अभी फाइनल असेसमेंट में होगा, लेस आईटीसी यानी आपका 15 15 20 और आईटीसी आपके 5 प्लस 10 प्लस 10 यानी ऐसे 25 लाख का आईटीसी, तो टोटल आपका 70 लैक्स हुआ। ओके 70 माइनस आईटीसी आपका 25 लैक्स हुआ, यानी आपका पेबल कितना आया बेटा 45 लैक्स आया। उसमें से ऑलरेडी आपने यहां पे पे कर दिया बाय सेल्फ असेसमेंट मेथड, कितना पे कर दिया आपने ऑलरेडी 25 तारीख को 15 लाख प्लस यहां पे 20 लाख यानी 35 लाख रुपए ऑलरेडी पे कर दिया आपने। तो आपकी लायबिलिटी यहां पे गलती से नहीं ला गया, आपकी लायबिलिटी बेटा 10 लाख रुपए आएगी और ये 10 लाख रुपए आपको पे करना पड़ेगा ड्यू डेट को। अगर ये 10 लाख रुपए आपने ड्यू डेट को पे नहीं किया तो वो केस में आपको इंटरेस्ट लगेगा और इंटरेस्ट 18% पर एनम ड्यू डेट के डेट नेक्स्ट डे से चालू होगा। ये तो हमने ब्रॉड लेवल पे देख लिया, थोड़ा अब माइक्रो लेवल पे एक पॉइंट आपको एक्सप्लेन कर देना चाहूंगा। चलो यहाँ पे देखो अप्रैल का 20 लाख था, 5 लाख नेट 15 लाख था और हमने वो 15 लाख यहाँ पे पे भी कर दिया था, तो हमारा मैच हो गया। 30 लाख था और वो ती-, 30 में से 10 माइनस 20 जो था, आप हमने 20 पे भी कर दिया नील, तो हमारा कोई डिफरेंस नहीं आया। पर कोई रीजन के वजह से, अब ध्यान सुनना, कोई रीजन के वजह से यहाँ पे डिफरेंस आ जाए, कोई रीजन के वजह से <coughs> यहाँ पे डिफरेंस आ जाए। कभी कभी क्या होगा कि हमने जो सेल्फ असेसमेंट किया और कि उसमें कुछ, अ, आईटीसी कंसीडर ज-, ज्यादा कर लिए या कुछ इनवॉइसेस हमने कंसीडर नहीं किए, ऐसा कभी मिस्टेक हो जाती है। और अगर डिफरेंस अराइज हो जाता है तो ये डिफरेंस पर आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ये डिफरेंस पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। और इंटरेस्ट आपको जो है यहाँ 26 तारीख से, यानी आपने अप्रैल का जो मई को दिया था तो 26 तारीख से इंटरेस्ट पे, पे करना पड़ेगा till the date of payment. तो बेटा यहाँ पे फिक्सम मेथड और सेल्फ असेसमेंट मेथड में क्या डिफरेंस है? माइक्रो लेवल पे, माइक्रो लेवल पे यह है कि फिक्सम मेथड में इंडिविजुअल मंथ के असेसमेंट में डिफरेंस आता है तो आपको इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो फिक्स अमाउंट पे कर रहे हो। लेकिन सेल्फ असेसमेंट मेथड में आपको इंडिविजुअल मंथ के इसमें खुदा ना खास्ता यानी कहीं कोई रीजन की वजह से यहाँ पे डिफरेंस आ जाए तो वो केस में आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये भी एक तरह की अनड्यू हार्डशिप है, पर कुछ नहीं कर सकते। तो आपको तीन केसेस है इंटरेस्ट की, मैं यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है डिस्कस करना चाहूंगा। देखो अगर आपने ड्यू डेट को पे कर दिया, अगर अब देखो यहाँ पे सभी इंटरेस्ट की केसेस समराइज करता हूँ। आपने ड्यू डेट को फिक्स मेथड में पे कर दिया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा। उसके बाद में आपने फाइनल असेसमेंट में जो भी आपकी लायबिलिटी आई फिक्सअप मेथड में, ये आपने पे कर दिया तो आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन आपने ये 17.5 ड्यू डेट को नहीं पे किया तो आपको इंटरेस्ट लगेगा 18% पर एनम में। और आपने अगर ये जो 8.75 ड्यू डेट को नहीं पे किए तो वहां पे इंटरेस्ट लग सकता है, और उसके बाद में डिफरेंस आता है तो यहाँ इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन सेल्फ असेसमेंट मेथड में, चलो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। आपने अगर ये ड्यू डेट को पे किया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन अगर आपने ये ड्यू डेट को पे नहीं किया तो इंटरेस्ट लगेगा। ये तो दोनों मेथड में लगेगा। ड्यू डेट को जो 25 तारीख है आपने पे नहीं किया तो वो फिक्सअप मेथड हो या सेल्फ असेसमेंट मेथड हो, दोनों में इंटरेस्ट लगेगा। अगर दे दिया तो ठीक है। यहाँ पे उसके बाद में यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपके फाइनल असेसमेंट में इंडिविजुअल मंथ का डिफरेंस आ जाता है तो सेल्फ असेसमेंट मेथड में वहां इंटरेस्ट देना पड़ता है, जो फिक्सअप मेथड में देने की जरूरत नहीं है। और आपका जो फाइनल असेसमेंट में जो लास्ट टैक्स आता है, अगर आपने 20 या 24 तारीख को नहीं दिया तो वहां आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो ये एक बेटा मैंने चार्ट में टेबल में यहाँ पे सॉल्व सॉल्व करके दिया है। Okay, interest liability on final assessment, यानी जब आप 22 या 24 तारीख को यहाँ पे फाइनल असेसमेंट करोगे तो आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी क्या होगी। तो देखो यहाँ पे मंथली पेमेंट करते वक्त, मंथली पेमेंट करते वक्त आपने ट्वेंटी फिफ्थ को पे कर दिया, फिर वो फिक्सअप मेथड हो या सेल्फ असेसमेंट मेथड हो तो वो केस में इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन मंथली पे करते वक्त 25 तारीख को आपने अगर कुछ शॉर्ट पेमेंट कर दिया, नॉट पेड बाय ट्वेंटी फिफ्थ, तो आपको दोनों मेथड में, फिक्सअप मेथड हो या सेल्फ असेसमेंट मेथड हो, आपको 18% इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा। फिर final tax liability, final tax liability में आपके फिक्सअप मेथड और सेल्फ असेसमेंट मेथड में आपने दो मंथ का टैक्स सही ढंग से दिया है, जितना चाहिए था उतना पूरा दे दिया है, तो आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन फिक्सअप मेथड में अब यहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। फिक्सअप मेथड में ध्यान से सुनिएगा, पहले दो महीने की लायबिलिटी आपकी हायर थी, फिक्सअप मेथड में हायर थी, देखो डिफरेंस आया था फिक्सअप मेथड में हायर थी, और आपने जो पे किया ओके पहले दो मंथ का वो कम फिक्सअप मेथड से 8.75 पे किया, जबकि लायबिलिटी आपकी 10 लाख थी, तो वो केस में जो डिफरेंस आएगा उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। एक्चुअल आंसर नहीं लाना चाहिए बेटा, ये ऊपर नीचे हो गया, ये वाला पार्ट जो है ये नीचे आना चाहिए, ये नीचे आना चाहिए। चार्ट में आपको करेक्ट करके मिल जाएगा, जो चार्ट आप जहां से डाउनलोड करोगे तो उसमें करेक्ट करके मिल जाएगा, ठीक है। तो ये केस में यहाँ पे नील आएगा। फिक्सअप मेथड में डिफरेंस भी आया तो कोई लायबिलिटी नहीं, लेकिन सेल्फ असेसमेंट मेथड में अगर आपकी liability actual month wise higher आती है और आपने जो सेल्फ असेस किया वो कम पे किया होगा तो वहां आपकी लायबिलिटी आएगी और वो 18% पर एनम से आएगी, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टूड. और जब आप फाइनल टैक्स लायबिलिटी करते हो, जैसे 17.5 लाख था या इधर यहाँ पे 10 लाख रुपए था फाइनल टैक्स लायबिलिटी, या आपने ड्यू डेट को नहीं दिया तो आपको इंटरेस्ट लगेगा और वो 18% पर एनम से इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है। तो ये हमने देखा इंटरेस्ट लायबिलिटी यहाँ पे क्लियर। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे कि मैनर ऑफ ऑप्टिंग, आपको कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट करना है तो कंपोजिशन स्कीम आप फाइनेंशियल ईयर में कभी भी ऑप्ट कर सकते हो, यानी थ्रू आउट द ईयर आप कभी भी ऑप्ट कर सकते हो। Register person can opt for any quarter for first day of the second month of preceding quarter to the last day of first month of first quarter. अब मैं थोड़ा आपको इसको डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन में बताना चाहूंगा। जैसे जनवरी, फरवरी और मार्च में, आई रिपीट, जनवरी, फरवरी और मार्च में आपकी कंपोजिशन स्कीम नहीं थी और आप अप्रैल में और जून में कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट करना चाहते हो, यानी ये क्वार्टर में आप ऑप्ट करना चाहते हो, सॉरी कंपोजिशन नहीं, या क्यूआरएमपी स्कीम, ये क्यूआरएमपी स्कीम आप, आप ऑप्ट करना चाहते हो ये क्वार्टर में। तो अगर आप ये क्यूआरएमपी स्कीम यहाँ पे ऑप्ट करना चाहते हो, लास्ट क्वार्टर में नहीं था, तो आपको ऑप्ट करने का एप्लीकेशन कब देना पड़ेगा? तो इस क्वार्टर के स्टार्ट होने के दो महीने पहले, यानी आपके पास ऑप्शन कब है, आप यहाँ फेब में कभी भी ये दो महीने पहले एप्लीकेशन दे सकते हो, ओके, कि भाई मुझे नेक्स्ट क्वार्टर में क्यूआरएमपी स्कीम लेना है, या फिर ये क्वार्टर चालू भी हो गया होगा तो डरो मत, आप क्वार्टर चालू भी हो गया पर इस क्वार्टर में आपको अप्रैल और टाइम दिया, यानी आप तीस अप्रैल के, यानी इस क्वार्टर के फर्स्ट मंथ भी आप ले सकते हो, यानी आपके पास तीन महीने, तीन महीने कैसे, क्वार्टर स्टार्ट होने के दो महीने पहले, या क्वार्टर स्टार्ट हो गया होगा तो भी अप्रैल, तीस अप्रैल के पहले अगर आप यहाँ पे अप्लाई कर देते हो फॉर क्यूआरएमपी स्कीम तो आपको मिल जाएगी। इज इट क्लियर? यहाँ पे तो दो महीने पहले या इस क्वार्टर का पहला महीना, तब तक आप ऑफ कर सकते हो। लेकिन अगर अप्रैल निकल गया तो फिर ये क्वार्टर आपको छोड़ देना पड़ेगा, आपको नेक्स्ट क्वार्टर के लिए ही जाना पड़ेगा। ये आपका एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं, पर मेन इंपॉर्टेंट बातें सारी हमारी डिस्कस हो चुकी है। तो ये रिवीजन में जितना पॉसिबल था, जितना डिटेल में पॉसिबल था बेटा, मैंने रिवाइज किया। सो आई होप आपको ये रिवीजन बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। क्यूआरएमपी स्कीम हमने बहुत अच्छे से रिवाइज किया है, इसको फटाफट देख लेना। Thank you, thank you to all of you.